दोस्तों, आप देख रहे हैं साढ़े आठ सौ मूल शब्द की वीडियो सीरीज को, जिसका कि ये आठवां भाग है। इस वीडियो में आप पचास शब्दों के बारे में सीखेंगे, उसके स्पेलिंग, अर्थ और हिंदी के एक से ज़्यादा अर्थ होते हैं वो भी इस वीडियो में बताता हूँ, और इंग्लिश में भी एक से ज़्यादा वर्ड उस शब्द के कितने कैसे रहेंगे वो भी बताता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। S T E P step, step का मतलब होता है चरण, कदम और उपाय भी इसे कहते हैं। फुट स्टेप और वॉक जो है वो इंग्लिश के सिनोनिम है। R I C E rice, rice का मतलब होता है चावल। V I E W view, view का मतलब होता है राय, देखना, जांचना। सी, लुक, साइट इसके दूसरे सिनोनिम हैं। A N I M A L animal, animal का मतलब होता है जानवर, पशु और प्राणी भी इसे कहते हैं। कैटल और लाइवस्टॉक जो है वो इसके दूसरे सिनोनिम हैं। P A I N T paint, paint का मतलब होता है रंग। L double O K look, look का मतलब होता है देखिए। P U N I S H M E N T punishment, punishment का मतलब होता है सजा, दंड भी इसे कहते हैं। चस्टाइसमेंट और, और टोकू जो है उसके दूसरे सिनोनिम हैं। D A Y day, day का मतलब होता है दिन। L O V E love, love का मतलब होता है मोहब्बत, प्यार, प्रेम इसके हिंदी वाले शब्द हैं। अफेक्शन और डिवोशन जो है वो इसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। S H E L F shelf, shelf का मतलब होता है निधानी, रेतीला किनारा और तख्ता भी इसे कहते हैं। O I L oil, oil का मतलब होता है तेल। P O I N T point, point का मतलब होता है बिंदु, स्थल और अंक भी इसे कहते हैं। साइट, वेन्यू, स्पॉट, सेंटर और ग्राउंड जो है वो इसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। N A M E name, name का मतलब होता है नाम। टाइटल, डिनोमिनेशन जो है वो उसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। S T double E L steel, steel का मतलब होता है फौलाद। R O double L roll, roll को हम हिंदी में भी रोल कहते हैं। नियमावली और बेलनाकार लिपटा हुआ जो कागज जो रहता है उसे भी हम रोल कहते हैं। मैनुअल और ऑर्गेनाइजेशन चार्ट इसके इंग्लिश वाले शब्द हैं। C O N D I T I O N condition, condition का मतलब होता है शर्त। बेट, बैटिंग और प्री रिक्विजिट जो है वो इसके दूसरे सिनोनिम हैं। F E A T H E R feather, feather का मतलब होता है पंख या फिर इसे पर भी कहते हैं। विंग, फिन और सेल जो है वो इसके दूसरे सिनोनिम हैं। T A L K talk, talk का मतलब होता है बातचीत, व्याख्यान और बोलचाल भी इसे कहते हैं। चैट और डायलॉग जो है वो इसके इंग्लिश वाले शब्द हैं। P O W E R power, power का मतलब होता है शक्ति, सत्ता, बल, ताकत जो है वो उसके दूसरे हिंदी वाले शब्द हैं।
अथॉरिटी, एंटिटी और गवर्नमेंट जो है वो इसके दूसरे सिनोनिम हैं। B A S I N basin, basin का मतलब होता है घाटी। K N O T knot, knot का मतलब होता है गांठ, गुच्छा भी इसे कहते हैं। लंप, हिच, किंक, बेल और टाई जो है वो उसके दूसरे सिनोनिम हैं। L A N G U A G E language, language को हम भाषा कहते हैं और बोली भी इसे कहते हैं। टंग, स्पीच, इडियम और एसेंट जो है वो उसके दूसरे सिनोनिम हैं। S U double P O R T support, support को हम समर्थन कहेंगे हिंदी में, सहारा और पक्ष भी कहेंगे। एंडोर्समेंट और जस्टिफिकेशन जो है वो इंग्लिश वाले सिनोनिम हैं। M O N K E Y monkey, monkey को हम बंदर कहते हैं, वानर और मरकट भी कहते हैं, और पग जो है वो इसका इंग्लिश का रिलेटेड वर्ड है। D I S G U S T disgust, घृणा इसे कहते हैं हिंदी में, असंतोष और नाराजगी भी कहते हैं। हेट और एवर्सन जो है वो उसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। C double O K cook, cook का मतलब होता है रसोईया, बावर्ची और कुक इसे हिंदी में कहते हैं। E D U C A T I O N education, education को हम शिक्षा कहते हैं हिंदी में। D I R E C T I O N direction, direction को हम दिशा कहते हैं। नेतृत्व और रहनुमाई भी इसे हिंदी में कहा जाता है। साइड और क्वार्टर जो है वो उसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। A R C H arch, arch को हम मेहराब कहते हैं और ये कैसा होता है कि दरवाजे के ऊपर बना हुआ अर्ध मंडलाकार जो भाग जो होता है उसे कहते हैं। यहाँ पर चित्र में जिस तरह से दिखाया गया है। P A Y M E N T payment, payment को हम भुगतान कहते हैं और अदायगी भी कहते हैं। सेटलमेंट और क्लियरेंस जो है वो उसके दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। S C R E W screw, screw को हम हिंदी में भी स्क्रू कहते हैं। पैच भी इसे कहा जाता है, पैडल और बोल्ट भी कहा जाता है इंग्लिश में। P A G E page, page को हम पृष्ठ कहेंगे। C A R T cart, cart को हम गाड़ी कहते हैं जो हमें मॉल में अक्सर देखने को मिलता है। P A R S O N person, person को हम व्यक्ति कहते हैं, आदमी और शख्स भी इसे कहा जाता है। इंडिविजुअल और कैरेक्टर जो है वो उसके इंग्लिश वाले सिनोनिम है। F O R K fork, fork का मतलब होता है कांटा, सूल भी इसे कहते हैं। थ्रोन, फिश हुक, हैंगर और नीडल जो है वो उसके दूसरे सिनोनिम है। A double T E N T I O N attention, attention को कहते हैं ध्यान देना। H O R N horn, horn को हम सिंग कहते हैं और भोंपू भी कहते हैं। A N S W E R answer, answer को हम उत्तर कहते हैं, जवाब भी इसे कहते हैं और रिएक्टिविटी भी इसे कहते हैं। रिएक्टिविटी जो है वो इंग्लिश वाला सिनोनिम है।
H E L P help, help को हम हिंदी में कहेंगे मदद। G O L D gold, gold को कहेंगे सोना। W A T C H watch, watch को हम हिंदी में कहते हैं घड़ी और निगरानी भी कहते हैं। क्लॉक और टाइमर इसके इंग्लिश वाले शब्द हैं। S K I N skin, skin का मतलब होता है त्वचा, त्वक और खाल भी इसे कहते हैं। पेल्ट और ड्रम जो है वो इसके दूसरे सिनोनिम हैं। S P double O N spoon, spoon का मतलब होता है चम्मच। S N double E Z E sneeze, sneeze को हम कहेंगे छींक। N E R V E nerve, nerve का मतलब होता है नस और वाइन भी इसे कहते हैं। I D E A idea, idea का मतलब होता है विचार, योजना और कल्पना भी इसे कहते हैं। ओपिनियन, कंसीडरेशन, थॉट और थिंकिंग जो है वो इसके सिनोनिम है। A double G egg, egg का मतलब होता है अंडा। J O I N join, join का मतलब होता है शामिल हो। जुड़ना, मिलाना जो है वो हिंदी वाले शब्द हैं। यूनिटी और फ्लॉक जो है वो दूसरे इंग्लिश वाले शब्द हैं। C O double T O N cotton, cotton को हम कपास कहते हैं, रुई भी इसे हिंदी में कहते हैं और लिनसीड जो है वो उसका दूसरा इंग्लिश वाला शब्द है। H O R S E horse, horse को हम हिंदी में कहते हैं घोड़ा। दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो सीरीज का आठवां भाग कंप्लीट होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके दोस्तों में इसका उपयोग हो सकता है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।